Welcome friends, आज का जो ये वीडियो है ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि हमारे कुछ स्टूडेंट्स हैं उनका कमेंट जो है उनके हिसाब से ये वीडियो बनाया जा रहा है। तो आइए देखते हैं कि किस टॉपिक पर वीडियो है। ये है law college Dhanbad. Law college Dhanbad जो है उससे रिलेटेड मैंने इसमें सभी कुछ इन्वॉल्व किया है। हमारे कुछ जो स्टूडेंट हैं उनका कमेंट है कि मैम इसमें थ्री ईयर का llb course होता है क्या। नेक्स्ट है कि मैम इसकी फ़ी क्या है, एडमिशन प्रोसेस क्या है। तो सभी कुछ जितने भी इशू होते हैं तो कमेंट किया गया है, तो मैं सोची कि एक वीडियो बना के आप लोगों को इन्फॉर्मेशन दे दूं इस कॉलेज से रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले ये जो है Law college Dhanbad कहाँ पर है, ये इसके अबाउट अस दी गई है, ये कब स्टेबलाइज्ड हुई थी और ये जो है कहाँ पर है, एड्रेस विथ एड्रेस देख लीजिएगा और किससे एप्लीकेशन है, ये सारा कुछ यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर हम लोगों को मेन देखना है कि क्या कोर्स जो है वो करवाया जाता है इसके अंदर में। तो देखेंगे कि जो कॉलेज है it conduct three year LLB honours course in accordance with the rules and regulation of Bar Council of India and Binod Bihari Mahato Koylanchal University. मतलब समझ में आ गया कि ये कंडक्ट कराता है किसके अकॉर्डेंस, तो rule and regulation of Bar Council of India and Binod Bihari Mahato Koylanchal University. Law college Dhanbad जो है ये कहाँ पर है, सिचुएटेड है हीरापुर में, Damodarpur road, which is about 2.5 kilometre from the Dhanbad. Dhanbad से 2.5 किलोमीटर दामोदरपुर है, अंदर जाना होता है आपको, रिक्शा गाड़ी सभी कुछ मिलती है, वहाँ से आप जा सकते हैं। ये सारा कुछ इसकी जो है डिटेल दी गई है। नेक्स्ट अब हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से कोर्सेस ऑफर्ड किए जाते हैं और फ़ी इसकी क्या है, कोर्स की फ़ी क्या है। तो कोर्स ऑफर्ड यहाँ पर मिल गया, तो हम लोग सबसे पहले इसको देख लेंगे। अगर किसी और टॉपिक पे आपको चाहिए होगा तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, I hope आपकी कमेंट का जो है सॉल्यूशन किया जाएगा। देखिए कोर्स ऑफर्ड में जब हम लोग आते हैं तो यहाँ है LLB honours paper one, LLB honours paper two, LLB honours paper three और यहाँ पर है रेगुलेशन फॉर llb ऑनर्स।
नेक्स्ट है आपका B L L B five year integrated course. B L L B honours ये है part one, part two, part three, part four, part five. तो ये फाइव ईयर है तो इसका फाइव होगा और ये थ्री ईयर है तो ये थ्री सेमेस्टर का होगा, part one, part two, part third. Regulation for B L L B honours. तो ये तो रहा आपका पूरा कि कौन-कौन से कोर्सेज जो है कोर्स जो है ऑफर्ड किए जाते हैं। जब इसके अंदर पे आप जाइएगा तो आपको ये डिटेल्स दिए गए हैं। नाउ हम लोग देख लेंगे कि कोर्सेज की फ़ीस क्या है। तो फीस की जब हम लोग बात करेंगे तो कोर्स फ़ी पे हम लोग इसको देखते हैं कि कोर्स फ़ी क्या है। देखिए कोर्स फ़ी में जब हम लोग आते हैं तो ये आप देख सकते हैं कि law college dhanbad का ही है कोर्स फ़ी, आपके सामने ही सर्च किया गया है, विथ प्रूफ है। Annual fee and other charges of the college for LLB honours part one and BA LLB honours part one are as follows. दोनों का यहाँ पर दिया गया है। एडमिशन फ़ी है आपका दो हज़ार रुपये। ट्यूशन फ़ी पर एनम, इस पे ध्यान दीजिएगा, नहीं तो बाद में बोलिएगा कि मैम आपने बताया नहीं था। Twelve thousand, academic fee three thousand, annual charge three thousand five hundred. Next आपका डेवलपमेंट फंड जो है four thousand, establishment charge three thousand, library यहाँ है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड, पच्चीस सौ। टोटल जो है आपका थर्टी थाउजेंड पर एनम। कितना है? थर्टी थाउजेंड पर एनम। और कॉजन मनी जो है रिफंडेबल होता है, जो कि ये फाइव हंड्रेड है, ये रिफंडेबल है, ये बताया गया है। देखिए कॉजन मनी से रिलेटेड है बातें कि is to be deposited at the time of taking admission to LLB sem one, B L L B sem one only. ये कब डिपॉजिट किया जाता है? एडमिशन के टाइम में डिपॉजिट किया जाता है। नाउ आप देख लेते हैं कि जो पेमेंट है of course fee and other charges of the college shall be made through digital mode only. Payment कैसे करना है? Digital mode only. Payment of course fee and other charges, course fee या फिर अदर कोई भी चार्जेस का जो पेमेंट करना है वो सिर्फ डिजिटल मोड में होगा। There is neither any provision for free studentship nor any provision for other financial help to the student in the professional college, in this professional college. However, stipend for SC, ST, OBC minority student can be claimed from the welfare department, government of Jharkhand or any other कहीं और अदर बॉडी से। मतलब कि अगर आप स्टेपेंड जो है, हालांकि कहा गया है कि जो स्टेपेंड है S C, S T, minority, O B C वालों स्टूडेंट का, वो आप क्लेम कर सकते हैं welfare department government of Jharkhand या फिर अदर कहीं से भी आप क्लेम कर सकते हैं। पर ऐसे आपको किसी भी तरह का फाइनेंशियली हेल्प या फिर किसी भी तरह का जो स्टूडेंटशिप होता है ये सभी नहीं दिया जाता है इस कॉलेज के थ्रू। नेक्स्ट और कुछ जानकारियाँ चाहते हैं तो उसको देख लेते हैं। यहाँ पर हमने मेन मेन दो इम्पॉर्टेंट पॉइंट को देख लिया है कि कौन-कौन से कोर्स ऑफर किए जाते हैं, कोर्स फ़ी क्या है। एडमिशन की बात करें तो एडमिशन तो अभी हो नहीं रहा है, जब एडमिशन होगी तो आपको अपडेट मिल जाएगी, जैसा कि हमारे चैनल पे सभी अपडेट दे दी जाती है। कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो सबसे पहले आपको मिल जाता है। I hope friends आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मैं नेक्स्ट टॉपिक कौन सा बनाऊं वीडियो, और साथ ही साथ अगर किसी भी तरह का इशू हो तो कमेंट करके बताइए। Thank you so much, bye bye.